नमस्खार दोस्तों, मैं विमलज्शिक उत्तम और आप देखने Triple Edu Orses. दोस्तों अभी सिंगापूर में हमारे पास सिंगापूर के लिए requirements है PCM worker के लिए काफी requirement है और requirement अभी continue चल रही है, तो जो लोग भी सिंगापूर में PCM worker में apply करना चाहते हैं, सिंगपुर में PCM वरकर के लिए अब इसमें जैसे क्राइटरिया है PCM के लिए UP बिहार बंगाल के पासपूर्ट एकसेप्ट नहीं होंगे कई बार कुछ लोगों ने बोला कि ऐसा क्यों है दोस्तों अभी इस टाइम पर उनका रिफ्यूजल है इसलिए हम वो मिस पासपूर्ट नहीं ले पा रहे हैं ऐसा बिल्कुल मिस क्लाइंट की उपर भी डेपेंड करता है क्लाइंट ने अगर हमें गाइडलेंस दिया इसके साब से हमें उनकी गाइडलेंस को फॉलो करना होता है यूपी बिहार बंगल के पासपूर्ट अक्सेप्ट नहीं होंगे और बाखी इंडिया में कहीं के भी लोग होंगे उनका पासपूर्ट अक्सेप्ट हो जाएगा PCM category की वीजय की requirement PCM work permit जो की apply करते हैं within two days वे work permit आ जाता है जो लोग भी interested है वो apply कर सकते हैं अभी भी हमारे पास में requirements हैं क्योंकि हमारे पास में 600 की requirements हैं जिसमें से भी कुछ application हमारे पास में आ चुके हैं जिनका submission हम इस week के end में करने वाले हैं और भी लोग जो interested हैं वो हमारे office में विजट कर सकते हैं और वो भी इस जो huge requirement है चैसे लोग की उसमें apply कर सकते हैं Singapore के लिए process actually बहुत fast है और अभी जिन लोग की वीजा आ चुके हैं दीर दीर करके उनका entry approval आने वाला है तो जो लोग भी इसमें apply करना चाहते हैं वो लोग definitely हमारे office में विजट कर सकते हैं requirement अभी है PCM का quota actually बहुत कम निकलता है पहले देखा होगा अपने January, February, March में हमारे पास में quota ना के बराबर था March end में quota आया उसकी बाद से लेकर back to back हमारे बहुत सारे वीजा आये तो अभी जो लोग भी apply करना चाहते हैं हमारे पास right now requirement है, quota है अगर apply करना चाहते हैं तो definitely उनके लिए right time होगा apply करने के लिए process काफी fast होने वाला है में अगर हम submission करेंगे, submission के दो दिन के अंदर work permit approve हो जाएगा और processing में total देखा जाए तो 15-20 days के अंदर पूरी process complete हो जाएगी IP लेटर आने तक की, उसके बाद में entry approval लेना होता है और उसके बाद flight होती है तो दोस्तो प्रोसेस काफी fast है, कोई भी candidate medically fit हो, physical fit हो, 20 साल से लेकर 40 सार की age हो मेर candidate जिनके पासमा passport होना चीए, 18 मैंने की validity होना चीए, basic understanding English की होना चीए या फर English इतनी समझ में आया कि पढ़ सकें, अगर बोलना ना आया तो भी चलेगा, लेकिन पढ़ सकें, चीजों को समझ सकें, वो इसमें apply कर सकते हैं कोई special skill की आवशकता नहीं है, general worker भी apply कर सकते हैं, इसके लाबा जो skill वाली profiles होती हैं, उसमें भी apply कर सकते हैं जो requirement है, मैं इस एक प्रिकार से वहाँ जाके survive कर सकें, इतनी quality होना चाहिए, English बहुत अच्छे नहीं होना चाहिए, communication जरूरी नहीं है, ILTS बगार कुछ भी requirement नहीं है, कोई भी candidate से पितना समझ जा कि क्या लिखा है, उसका meaning समझ में आए, Singapur में जाके survive कर सकें, सिर्फ इतन करें, और बहुत जल्दी उनका visa भी आएगा, जब apply करेंगे तो, और सबसे important चीज़े, client से confirmation लेने के बाद ही, agreement होगा, अगर documents strong होगे, अगर eligible होगे, visa लग सकता है, तब ही उनके documents को accept करके, shortlist के जाएगा, और उनको confirm किया जाएगा, आप agreement कर सकते हैं, process कर सकते हैं, दोस् स्टेट को, यूपी, ब्यार, बंगल, तो, हमारे कोई भी स्टेट के, बाखी स्टेट में से कोई भी स्टेट के लोग का visa, work permit, कभी भी refuse नहीं हुआ, और जिन लोग का apply कि apply करने लिए, अगर documents की बात करें, तो documents की बिस पर जो shortlisting की, shortlisted लोग का refusal बिल्कुल ना की बराबर का हो, यह दो बंदी का, बहुत जादा ratio नहीं होता, बहुत normal होता है, तो दोस्तों जो लोग भी interested है, किसी भी profile में PCM में जाने के लिए, वो हमारे office में विजट करें, और जो अभी requirement है, उसका लाब लें, क्योंकि ये quota अभी है, कोई समाई के बाद ये quota नहीं रहेगा, दो वीडियो पसंद आया, तो like कीजिए, comments कीजिए, share कीजिए, हमारे videos को लगाता देखने के लिए चैनल को subscribe कीजिए, गंटी वाला option जरू दबाएं, जैसे कि आपको आने वाले सारे videos की notification सबसे पहले मिलेंगे, धन्यबाद